चिंता अभी के लिए यहाँ पर यह है कि हमास फिर से अटैक ना कर दे अहेड ऑफ Jerusalem मार्च। यहाँ पे आप देखोगे एक और आर्टिकल है इस पर, Israel डिप्लॉयस Iron Dome, जो इनका एयर डिफेंस सिस्टम है, इसकी सारी बैटरीज इस वक्त एक्टिवेटेड हैं। Israel को यहाँ पे डर यह है कि बड़े स्केल पर इन पे अटैक हो सकता है। नाउ अब ये मार्च कौन सा है, देखो आज है 15 जून 2021। आज के दिन अभी Israel में जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी वहाँ पर दिन का टाइम चल रहा है, तो आज आज में ही Israel का जो Ultra-Right wing है, एक तो होता है right wing, एक होता है Ultra-Right wing, ये लोग एक रैली निकालेंगे, मार्च करेंगे पूरे फिलिस्तीन से। ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे आप देखोगे इस पे आर्टिकल आपको दिख जाएगा, Israeli nationalist to march in East Jerusalem, Palestinians plan day of rage. Israeli nationalist ये कह रहे हैं कि अच्छे से जो वेस्ट Palestine का एरिया है वहां पर ये लोग मार्च करेंगे, और इसके रिस्पॉन्स में जो पैलेस्टीनियंस हैं वो यहाँ पर कह रहे हैं कि हम लोग मनाएंगे यहाँ पर डे ऑफ रेज। मतलब रेज का मतलब होता है बहुत ज़्यादा आक्रोश, गुस्सा। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि देखो इस परेड के लिए Israel के जो अल्ट्रा Nationalist लोग हैं ये सरकार से परमिशन मांग रहे थे बहुत ही लंबे समय से, मगर जैसे ही Israel में नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं नफ्ताली बेनेट, इन्होंने पावर में आते ही पहले दिन में यह काम किया है कि इस मार्च को दे दिया अप्रूवल। इससे नफ्ताली बेनेट ने यह बात क्लियर कर दी है कि ये जेन्युइनली है अल्ट्रा Nationalist, ना सिर्फ Nationalist, ये एक बार को टेस्ट करेंगे वेस्ट Palestine को कि इनकी पेशेंस क्या है और किस हद तक ये Israel का अग्रेशन बर्दाश्त करेंगे। ना यहाँ पे आप पूछोगे कि वेल ठीक है मार्च ही करेंगे, बहुत से लोग होंगे, जोशीले नौजवान, देश प्रेमी होंगे Israel के, ये यहाँ पर अच्छे से जो वेस्ट बैंक है, मतलब कि ये भी आपको बताऊंगा फ़िलिस्तीन के दो हिस्से हैं, एक तो वेस्ट बैंक, एक यहाँ पे गाज़ा पट्टी। तो वेस्ट बैंक का जो ये एरिया है अच्छे से यहाँ पे मार्च करेंगे, इनकी ज़मीन पर Israel के झंडे अच्छे से लहराएंगे। ठीक है ये कर भी देंगे तो इससे बड़ी बात क्या है यहाँ पर। देखिए इशू यहाँ पर ये हो सकता है कि फ़िलिस्तीन के लोग यहाँ पर गुस्सा ना हो जाए और फिर से यहाँ पे दंगे शुरू ना हो जाए, क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो फ़िलिस्तीन से जो फुटेज आ रही है ये काफ़ी हद तक चिंताजनक है। इजरायली फोर्सेस ये पूरा एरिया क्लियर कर रही हैं, ये इंश्योर कर रही है कि इनके जो अल्ट्रा Nationalist लोग हैं जब यहाँ पे Israel का झंडा लेके जाएंगे तो इन पे कोई अटैक ना कर दे। अब फॉर एग्जाम्पल Jerusalem में ऑलरेडी हाथापाई होनी स्टार्ट हो चुकी है, ऐसे दृश्य यहाँ पे कॉमन है। यहाँ पे आप देखोगे डमेस्कस गेट के बाहर ये नज़ारा है। अब एक तरफ से जो Israel का मार्च है वो आएगा, इनकी रैली आएगी, उसके पीछे जो पैलेस्टीनियंस हैं वो भी यहाँ पर तैयार है अटैक करने के लिए। पुलिस को यहाँ पर डर यह है कि कई फ़लस्तीनियंस यहाँ पर पथराव कर सकते हैं, बोतलें फेंक सकते हैं और उससे हिंसा काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। तो ये लोग यहाँ पे इंश्योर कर रहे हैं कि कोई भी इजरायली मार्च को डिस्टर्ब ना कर पाए। अब यहाँ पे आप पूछोगे वे डमास्कस गेट, डमास्कस तो कैपिटल है सीरिया की, मगर यहाँ पे Jerusalem में भी डमास्कस है। तो हाँ बिल्कुल डमास्कस गेट आपको मिलेगा Jerusalem में।
ये कहा जाता है मेन एंट्री गेट है Old City का। यहाँ पे आप अगर देखोगे, ये यहाँ पर आ गया डमास्कस गेट और उसके पास यहाँ पे है Old City ऑफ Jerusalem और फिर यहाँ पे है मेन रिलीजियस कंपाउंड जहाँ पे आपको मिलेगी अल अक्सा मॉस्क। आपको याद होगा हाल ही में जो हिंसा हुई है Israel और गाज़ा के बीच में, एक्चुअली Israel और हमास के बीच में, उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये था कि अल अक्सा मॉस्क के आसपास वायलेंस हुई, उसके बाद इजरायली डिफेंस फोर्स को अल अक्सा मॉस्क के अंदर जाना पड़ा फोर्सफुली। उसके बाद हमने ये देखा कि हमास ने अटैक किया Israel पर और Israel ने जवाबी कार्रवाई में बहुत हैवी बॉम्बिंग करी पूरी गाजा पट्टी की। तो अभी भी देखो सेम चीज़ होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि Israel की जो रैली है ये पहले गुजरेगी डमास्कस गेट से, फिर उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि अल अक्सा मॉस्क के भी ये बहुत ज़्यादा पास गुजरे। पिछली बार आप अगर देखो तो इसी लोकेशन से वॉयलेंस स्टार्ट हुआ था, तो इसलिए ना सिर्फ Israel, इस पूरी रैली को लेकर Turkey, Jordan, Syria, even Lebanon, सब कंट्रीज काफ़ी हद तक नर्वस है। कोई भी नहीं चाहता यहाँ पर कि ये जो अल्ट्रा Nationalist रैली है यहाँ के लोग अल अक्सा मॉस्क के अंदर चले जाए या फिर किसी और तरीके से प्रोवोक करे हमास को, जिससे फिर से यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो जाए। और देखो इंटरेस्टिंग बात यह है कि सबको लग रहा था कि नफ्ताली बेनेट इस रैली को कैंसिल करवा देंगे। रीज़न क्या है? रीज़न बहुत ही सिंपल है। जिस गठबंधन पर आज के समय नफ्ताली बेनेट की सरकार खड़ी है उसमें चार सीटें आती हैं एक पॉलिटिकल पार्टी से। ये एक अरब पार्टी है, मतलब कि मुस्लिम जो है Jerusalem में उनकी पॉलिटिकल पार्टी है। अब ऑब्वियस सी बात है, ये पॉलिटिकल पार्टी तो कहेगी कि जो ये Nationalist रैली है, अल्ट्रा Nationalist रैली, ये गलत है, ये नहीं करनी चाहिए। किसी को आप अगर चिढ़ाओगे, उनके सामने आप अगर नारे लगाओगे तो ऑब्वियस सी बात है वो भी यहाँ पर रिएक्शन देंगे, ये इन लोगों का कहना है। तो यहाँ पर ये लोग वार्न कर रहे थे नफ्ताली बेनेट को कि ये रैली मंजूर मत करना, मगर नफ्ताली बेनेट ने एक तरीके से अपनी सरकार को दाव में लगाकर यहाँ पे अप्रूवल दी है। अभी भी मैं आपको ये बता दूं कि इस रैली के इशू को लेकर अगर मंसूर अब्बास ने पुल आउट कर लिया इस सरकार से तो फिर से Israel में सरकार गिर जाएगी और हो सकता है कि Netanyahu within weeks within weeks power में वापस आ जाएं। मगर नफ्ताली बेनेट यहाँ पर यह कह रहे हैं कि मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था ये रैली को अप्रूव करना, क्योंकि इसके बाद जो Ultra-Right Wing लोग हैं Israel के, ये भी सपोर्ट करना स्टार्ट कर देंगे इस सरकार को। क्योंकि अभी के लिए क्या है कि Israel का जो right wing है वो लोग यहाँ पर ये मान के चल रहे हैं कि नफ्ताली बेनेट चाहे बहुत ज़्यादा right wing हो, जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं इनके गठबंधन में ये ज़्यादातर लेफ्ट विंग है, तो इनको ज़्यादातर कहते हैं कि ये काफ़ी एक लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट है। इवन नेतन्याहू ने यहाँ पर यह कहा है कि Israel की हिस्ट्री में काफ़ी लंबे समय के बाद एक लेफ्टिस्ट गवर्नमेंट फॉर्म हुई है। ना एक और क्वेश्चन आप यहाँ पर यही पूछोगे कि अचानक से ये रैली निकालने का फैसला क्यों किया गया इन अल्ट्रा Nationalist द्वारा, और वो भी इसी डेट को। देखो हर साल यहाँ पर ये लोग 1967 वॉर में जो Israel की जीत हुई थी वो सेलिब्रेट करने के लिए एक रैली निकालते हैं। वैसे ये रैली प्लान करी गई थी 10 मई 2021 को, मगर ये रैली डिले कर दी गई because of political uncertainty.
अब यहाँ पर ये रैली हो रही है 15 मई 2021 को और इस रैली की सीरियसनेस आप इसी बात से समझ सकते हैं कि यूनाइटेड नेशंस के जो डेप्यूटी स्पोक्समैन है फरहान हक, इन्होंने भी यहाँ पर यह कहा है कि मैं चाहता हूं कि सारी साइड्स Israel फिलिस्तीन सब लोग यहाँ पर प्रोवोकेशंस ना करें और जो सीज फायर अभी के लिए मेंटेन किया गया है, जो सीज फायर इजिप्ट के अंडर ब्रोकर कराया गया था गाजा और Israel के बीच में, इस पर फोकस करें, फिर से यहाँ पे वॉर स्टार्ट मत कर देना। मगर यहाँ पे Israel के कई जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि नफ्ताली बेनेट ने बहुत ही सोच समझकर ये रैली अप्रूव करी है। नफ्ताली बेनेट इनके हिसाब से चाहते हैं कि इनका जो कार्यकाल होगा दो साल का, क्योंकि जो इनकी गठबंधन की सरकार है वहाँ पे फॉर्मूला ये है कि दो साल के लिए ये रहेंगे पीएम, उसके बाद दो साल के लिए एक और व्यक्ति को पीएम बनाया जाएगा जो अभी के लिए इनके विदेश मंत्री हैं। तो नफ्ताली बेनेट यहाँ पर ये चाहते हैं कि इनको जो दो साल मिले हैं इसमें ये कुछ बड़ा करके जाएं, एक बार फिर से ये फ़िलिस्तीन को इतना प्रवोक कर दें कि ये वॉर स्टार्ट कर दें, और जब एक बार वॉर स्टार्ट हो जाएगी तो ये बहुत सारा एरिया कब्जाना चाहते हैं वेस्ट बैंक का, ताकि इनका पॉलिटिकल स्टैचर Israel में और ज़्यादा ग्रो करे। खैर अभी के लिए यह है न्यूज़ इन ट्रांजिशन। इस पर इन द फ्यूचर कोई अपडेट्स आती हैं तो मैं अपडेटेड वीडियो आपके लिए ले आऊँगा। और फाइनली मैं ऐड कर दूं कि आज के समय Unacademy का एक बहुत ही यूनिक एसएससी बैंक कॉम्बो चल रहा है। सिंपली यहाँ पर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिल जाएगा इसका लिंक, लिखा होगा एसएससी बैंक कॉम्बो और ये आपके सामने खुलेगी स्क्रीन। नाउ सिंपली यहाँ पे आपको क्या करना है, click on pick a plan और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ट्वेल्व मंथ्स या ट्वेंटी फोर मंथ्स का कॉम्बो। जो ट्वेल्व मंथ का कॉम्बो है ये आपको पड़ेगा eight thousand eight hundred and eighty eight rupees का। आप अलग-अलग दोनों कोर्सेज परचेज करोगे तो आपको इससे कई ज़्यादा पे करना होगा, मगर यहाँ पर भी एडिशनल डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप यूज़ करते हैं प्रोमो कोड PD10। प्राइसेस और ज़्यादा कम हो जाएंगे six hundred and sixty six rupees per month में। आप घर बैठ के या कहीं भी प्रिपेयर कर सकते हैं for SSC and bank exams. So use the promo code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.